इस समाचार के सहप्रायोजग है घर संसार, जह उपलप्त है एक नहीं, 51,000 वराइटियों के साथ कम दाम में अच्छी क्वालिटी का समार, स्थान, भोलरा मुस्ताद मार्क, एवं होटल किंग्स पार्क, सायाजी के सामने, विजयनगर इंदौर दिल्ले पलिस के द्वारा न्यूस क्लिक से जुड़े हुए पत्रकारों और अन्य समाजी कारिकरताओं पर की गई कारवाही के खिलाफ में, आज कोई सारे संगठनों ने एक जुट होकर रेली के रूप में संभागा युक्त कारले पहुचकर कारवाही के खिलाफ क्यापन द दरसल आपको बता दें कि कुछ दिन पर्व में दिल्ले पलिस के द्वारा न्यूस क्लिक से जुड़े हुए पत्रकारों और अन्य समाजी कारिकरताओं पर कारवाही की गई थी, इसके विरोध में आज कहीं सारे संगठन एक त्रित हुए और रेली के रूप में संभावित कारले पहुँचे, जहां उन्होंने अपनी मांगों के लेकर ग्यापन दिया और ग्यापन में मांग की गई है कि दिल्ली पलिस के द्वारा न्यूस क्लिक पर जो कारवाई की गई है, उससे जुड़ा हुआ कोई भी पुखता सबूत मौचुद नहीं है, न्यूस क्लिक और उससे जुड़े हुए लोगों पर जो कारवाई की गई है, उस कारवाई को समाप्त किया जाए और जिन लोगों को पलिस ने अपनी हिरासत में ले रखा है, उन लोगों को तद्कार रहा किया जाए। या सरकार से जुड़े आपराधिक कारेकरता के बारे में बोलना रास्ट का विरोत नहीं होता। सरकार की गलतिया बताने का अधिकार हमारा है, न्यूस क्लिक द्वारा जो न्यूस आई थी उसमें कहीं भी हम अपने देश के खिलाफ कोई भी ऐसी बाते नहीं करते ही है कि कववा कान लेवडा एक विदेशी अकबार ने कोई ख़वर चापी और उसके आधार पर भारत की पुलीस ने इतनी तेश कारवई करी कि ने कोई साक्ष दिये ने कोई प्रमांड दिये और वो दो वरिश पत्रकारों को उस समू में कांट्रूबीट करने वाले अने लोगों के खिलाफ कारवई की गई है मैं समझता हूं यह आम चुनाओं आने से पहले एक भर व्याप्त करने की कारवई है हम सभी प्रकतिशील विचाध हरा के लोग और प्रेस के सुतनतरा में विश्वास रखने वाले लोग इस कारवई का द्रड़ विरोद कर रहे हैं औ और इंदोर में इसको लेकर ग्यापन दिया गया है संयक तुरूप से और मुझे लगता है कि आने वाले दिनों में भी हम कई इस तर पर इसके विरोद में आंदोलन करेंगे विचाध गोश्टिया करेंगे परिसमवात करेंगे इंदोर एक बड़ा गड़ है यहां से हम लो करने वालों के खिलाफ कारवई सरकार कर रही है और आने वाले दिनों में जिसे से आम चुनाओं नजजदिक आएंगे यह घटनाएं भी आम होती जाएगी तो इसका एक ही तरीका है हम लोग एक जूट होकर देश की जंता को बताएं कि यह कारवई गलत है और इसका हम और जो हम सोचते हैं कि सरकार की नीतिया गलक्त है उसके बारे में हम पब्लिक के सामने जाके कह सकते हैं यह हमारे समविधान में बिया गया हमारा अधिकार है और सरकार की नीतियों की गलतियों के बारे में बोलना या सरकार से जुड़े हुए किसी अपराधिक कार्यकरता के बारे में बोलना राश्ट्र का विरोध नहीं होता सरकार की गलतियों को बताने का अधिकार हमारा है और इसमें कहीं भी राश्ट्र की संप्रूबता सोवरेनिटी या हमारे देश प्रेम पे कोई प्रशने नहीं उठता और न्यूस क्लिक के द्वारा जो न्यूस आती थी जो मैं हमेशा पढ़ती हूँ उसमें कहीं भी हमारे देश के खिलाफ देश द्रोज ऐसी कोई भी बात नहीं कहे गए और इसलिए जो यह हमला हुआ है इ यह कहना चाहती हूँ जिन पुलिस कर्मियों ने इन पत्रकारों को पकड़ा और यह आज बता रहे हैं ठाकुर्दा बता रहे हैं अभी साथ बता रहे हैं कि पुलिस ने उनसे क्या पूचा क्या आपने किसान आंदोलन की रिपोर्टिंग की किसान आंदोलन और सिय आंदोल ने कही ना मुस्लिम लोगों ने कही जिनों ने सिये के खिलाफ आंदोलन किया तो उस आंदोलन की रिपोर्टिंग करने से देश द्रोह का कैसे संबन्द हो सकता है यह पूरा जूटा रावा है सरकार का और न्यूस क्लिक को इस तरह से बड़नाम वह इसलिए करना चाहते हैं कि सरकार की किसी भी फ्रकार की जो कमियां है उसके बारे में लोगों तक बात ना पहुंचे इसको राश्ट को है यहां पर भारतिय कम्मिनिस पार्टी है भारतिय कम्मिनिस पार्टी नर्डीमौक्सवादी है कि अधिक है समाजवाधी पार्टी है तो